तो bank Nifty at all time high, तो क्या कहते हैं टेक्निकल्स, क्या कहता है आने वाला हफ्ता, क्या कहता है डेटा, क्या प्रॉफिट बुकिंग होने वाली है या फिर क्या हो रहा है एग्जैक्टली, आज हम इस वीडियो में देखेंगे Nifty भी, Bank Nifty भी और कुछ स्टॉक्स भी। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो चलो सबसे पहले अपन देखते हैं, ये रहा Bank Nifty का weekly time frame. Weekly time frame पे अब आपके नीचे, नीचे जो इंडिकेटर है आरएसआई नहीं है, ये एवरेज टू एटीआर है। एटीआर बताता है कि एक हफ्ते में कितना मूव करता है ट्रू रेंज 1379 इस वक्त मार्च ट्वेंटी, मार्च 2022 में ये 1900 तक मूव कर रहा, बट अभी की अप्रोक्सीमेट रेंज 1300 पॉइंट ये घूमता है। अगर ये ऊपर नीचे मिला के इसको डिवाइड बाई 2 कर दो, अगर 750 पॉइंट्स भी मार्केट जाता है ऊपर या नीचे, अगर ऊपर जाता है 750 पॉइंट्स भी, तो हम लोग ऑब्वियस बात है ऑल टाइम हाई बुक कर देंगे, टच कर देंगे। नीचे जाता है तो चलो like that would be around this much, तो इसी कैंडल का लो बनता है। यानी कि अगर अपने पास सामने मार्केट को देखिए, अब मैं इस इंडिकेटर को बंद कर रहा हूं, तो Bank Nifty प्रॉपर एक ब्रेकआउट करके, ठीक है, दिख रहा है आपको ये अच्छा खासा ब्रेकआउट करके दिसंबर 2022 में पुल बैक लेके ऑल टाइम है फिर से रिटेस्ट कर, फिर से टेस्ट करने जा रहा है। और मार्केट क्या होता है, ये वाले मूवमेंट पे आप भरोसा नहीं कर सकते इतना, बट जब इतना अच्छा पुल बैक आ जाता है तो आप इसे भरोसा कर सकते हो। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है ये एक बड़ा टाइम, एक बड़ा विजन हुआ। एक ट्रेडर को क्या करना चाहिए उस पर बात करेंगे अब। ठीक है, as a trader what you should do, तो क्या नहीं करना चाहिए उस पर बात करेंगे। तो एक बार डेली टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं और निफ्ट, Bank Nifty में ये समझ लेते हैं कि जो जो 14 दिसंबर का हाई था उससे अपन कितने दूर हैं। तो क्लोजिंग वाइज अपन 800 पॉइंट्स दूर और ओवरऑल अपन 900 पॉइंट्स दूर है, 910 पॉइंट्स। अगर हम इसको कर देंगे तो हम न्यूज में आने लगेगा, सारे टीवी चैनल्स में, पेपर में, Instagram पे, Bank Nifty all time high, memes बनेंगे, सब बनेगा। और यही टाइम रहेगा, आपको याद रखना है, एज एन इन्वेस्टर नहीं, एज अ ट्रेडर आपको यहाँ पे अपना व्यू बेरिश बना लेना चाहिए फॉर सम टाइम, क्योंकि मार्केट कभी भी ब्रेकआउट्स करता है, जब, जब भी इतने बड़े ब्रेकआउट्स करता है कि लोग तारीफ करने लग जाए, न्यूज में आ जाए, जैसा कि ये ब्रेकआउट है भाई, बहुत ही छोटा पुल बैक था और वापस से मार्केट ने कर, कर दिया। तो आपको इस प्रकार का एक पुल बैक की उम्मीद करनी चाहिए। एक ट्रेडर के लिए इतना पैसा भी बहुत होता है। अभी लॉन्ग करने के लिए भी अच्छा मूवमेंट है, सेल करने के लिए भी। तो ये व्यू बनता है हमारा आने वाले इस हफ्ते और दो हफ्ते का। ठीक है, चलो before we get into the charts we will go for some data. हम सबसे पहले फ्यूचर्स का डेटा स्टडी करेंगे। ये रहा Nifty, रहा Bank Nifty. सिर्फ अगर अपन एक दिन देखेंगे तो फ्राइडे के दिन क्या हुआ है, मार्केट ने और ज्यादा ओआई डिक्रीज किया है और Nifty ने भी और ज्यादा ओआई डिक्रीज किया है। भाई बढ़ते मार्केट में ओआई का डिक्रीज कर होने का मतलब है फ्राइडे के दिन का कि अभी भी अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग हुई है और शॉर्ट सेलर भागा है। मतलब कि अगर यहां पे जिस दिन अपन को दिखेगा ना कि मार्केट में प्राइस बढ़ा और ओआई गिर गया, ठीक है, तो चलो इसका मतलब है शॉर्ट सेलर भाग गया। अब हमको क्या देखना है, जब प्राइस गिरेगा और ओआई गिरेगा, उसका मतलब होगा प्रॉफिट बुकिंग चालू हो गई है। प्राइस गिरेगा, ओआई बढ़ेगा, यानी शॉर्ट सेलर घुस रहा है। यानी कि अपन को अभी अगर market में सेल देखना है तो अगर market में मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को जाते हो आप देखते हो अगर प्राइस ऊपर जाके ऑल टाइम हाई टच कर लेता मान लेते मंडे को, और फिर ट्यूसडे वेडनेसडे गिरता है और गिरते वक्त ओआई भी गिरता है, मतलब प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। अगर प्राइस गिरता है और ओआई बढ़ता है यहाँ पे, यानी कि शॉर्ट सेलर घुस रहे हैं। इस तरीके से आप पता लगा सकते हो कि market में क्या हो रहा है। अभी के डेटा के हिसाब से there is no profit booking, there is nothing but bulls तो आ ही रहे होंगे, ऑब्वियस ही बात है, बट बेयर्स भी भाग रहे हैं। 31% ओआई गिरा है सिर्फ फ्राइडे फ्राइडे के दिन। वीकली बेसिस पे डेफिनेटली शॉर्ट कवरिंग, यानी कि इतने सारे शॉर्ट सेलर थे, सब लोगों का लॉस हुआ है। बस आप ये रैली देख लो, इस रैली ने बहुत सारे शॉर्ट सेलर्स को किल कर दिया है। होल्ड पे होल्ड करी बैठी थी पोजीशन लोगों ने कि कभी तो रिवर्स आएगा, और वो काम नहीं आया, ट्रेंड स्ट्रांग हो गया। इसीलिए आपको कभी भी ये सब डेटा वगैरह एनालाइज करते रहना चाहिए। एक बार अपन एफ आई आई डेटा देख लेते हैं, तो एफ आई आई डेटा के हिसाब से इट्स नॉर्मल, ठीक है, इसके हिसाब से भी नॉर्मल क्योंकि क्वांटिटी ज्यादा लंबी नहीं है, ठीक है। अगर अपन फ्यूचर्स देखेंगे तो नॉर्मल अमाउंट है, बट कैश में 3300 करोड़ खरीद डाला पिछले 3 दिन से, कंसेक्यूटिवली 3 वर्किंग डेज से बढ़ाते जा रहे अपना इन्वेस्टमेंट। इसका मतलब क्या है? डेफिनेटली market स्ट्रॉन्ग बुलिश। अब जो डायरेक्शन है गाइस, आने वाले कुछ दिनों के अंदर अपन को ऑल टाइम हाई का Bank Nifty क्या Nifty में भी देखने मिल सकता है, ठीक है। तो this is F I I data is telling you कि ये जो पैसा यहाँ लगाया गया है ये कैश में भी लग रहा है, फ्यूचर्स में भी लग रहा है। तो ये जो मूवमेंट है it's not a fake movement कि अभी आप ऐसा मूवमेंट अब तो भूल जाओ, मतलब जो लोग इन्वेस्ट नहीं कर पाए, तो मैं तो हमेशा इन्वेस्ट करता रहता हूँ ऑब्वियसली गिरते market में। अब आप सोचेंगे ना कि अब market एक बार Nifty आ जाए 16,000 पे तो मैं इन्वेस्ट कर लूं, या तो 16,000 पे अब नहीं आ रहा Nifty फॉर श्योर। कैसे मालूम है मेरे को? डेटा बता रहा है मेरे को। डेटा मेरे को जो, मैं अपने मन से कभी भी अपने लोगों को नहीं बोलना चाहिए। डेटा क्या कहता है स्टडी करना चाहिए। डेटा कहता है कि market टोटली बुलिश हो चुका है और अच्छा खासा पैसा लग चुका है market में, रियल पैसा लगा हुआ है। तो जितने लोगों को ये उम्मीद है ना, एक चीज तो मैं गारंटी में कह सकता हूँ कि अब ये वाला जो उम्मीद था कि भाई अगेन डिप आ जाए, I will buy the dip, no time for buying the dip. ना तो market यहाँ आ रहा है, ना market 15,000 जा रहा है। अब market जा रहा है तो थोड़ा बहुत पुल बैक लेके यहाँ कहीं आके ही इस तरीके से जा रहा है, या तो फिर यहीं से ऐसे जा रहा है, but it is not going down आने वाले समय में। तो आप जो इन्वेस्टर था दे शुड बी हैप्पी, जितने लोगों ने इन्वेस्ट किया था, एंड इट्स राइट. अभी भी मेरे को लगता है ठीक ठाक टाइम है, कभी भी market थोड़ा ब्रेकआउट दे आप बाय करो, क्योंकि मैं तो करता रहता हूँ। मैंने रिसेंटली पिछले महीने काफी कुछ पैसा इन्वेस्ट किया था, और आपको मैंने एक बात बताऊँ, ईटी उसमें भी इन्वेस्ट किया मैंने बहुत ज्यादा ईटीएफ्स में, यानी कि Nifty बीज, बैंक बीज, IT बीज, फार्मा बीज, इन सब में भी काफी पैसा डाला मैंने, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, सीधे एनालिसिस कर लेते हैं एक बार ओआई का भी।
ओपन इंटरेस्ट भी देख लेते हैं और जल्दी से देख लेते हैं ओपन इंटरेस्ट। अपन अगर करंट एक्सपायरी वीकली का ओआई देखेंगे, स्ट्रॉन्ग 1.3 पीसीआर, 1 पॉइंट ऑल, मतलब बहुत बड़े बड़े स्ट्राइक प्राइस ले लिए इसने। मैं अगर 15 तक भी जाऊंगा, 15 स्ट्राइक प्राइस तक है, चलो 10 तक भी जाऊंगा तो भी मेरा पीसीआर 1 है और मेरे को जो दिख रहा है अठारह हजार, एटीन थाउजेंड रुपीज में बहुत स्ट्रॉन्ग ओआई है। यानी कि आप ज्यादा लंबा सेल होल्ड करने की कोशिश मत करना, आप सेल पक्का आएगा, market पक्का गिरेगा, बट उस डिप पे ना आपको प्लान बनाना चाहिए कि कब मैं डबल बॉटम बाय करूं या तो फिर कब मैं एक वी शेप रिकवरी बाय करूं। अगर ये मेंटेलिटी बनाओगे तो ज्यादा अच्छे से कमा पाओगे, ठीक है। अब आ जाते हैं Nifty पे। एक बार मैं आपको Nifty का वीकली चार्ट दिखाना चाहता हूं। जैसे कि देखो यहाँ पे market ने तीन ग्रीन कैंडल, एक एक रेड, एक ग्रीन और एक और ग्रीन कैंडल हाई तोड़ दिया इसने। मैं दिखाऊंगा तो देखो there is no big shock नहीं लगेगा आपको कभी भी। ग्रीन के बाद ग्रीन कैंडल वीकली बेसिस पे बनने में कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ देखो यहाँ पे यहां तक आया, मतलब market 16,700 से 450, 250 गिर के फिर ऊपर गया। तो याद रखना डेली बेसिस पे इंट्राडे अपन को फॉल्स मिलेंगे, बट market डेटा के हिसाब से काफी स्ट्रांग है और प्राइस एक्शन के हिसाब से भी कैंडल्स जो कह रही है। अगर यहां देखोगे तो ये देखो market नीचे से उठा, ग्रीन कैंडल बनाया, ग्रीन कैंडल बनाया, ग्रीन कैंडल, तो there is no big deal कि market कंसेक्यूटिवली ग्रीन कैंडल बना सकता है वीकली टाइम फ्रेम में भी। यहां देखो 1757 से लेकिन नीचे आया यार 332 तक, तो 200, 100, 200, 300 पॉइंट्स पुल बैक्स आ सकते हैं, आप उनको भी इनकैश कर सकते हो शॉर्ट टाइम फ्रेम पे, बट मेक श्योर आपका जो मेन ट्रेंड है अप रहे इस हफ्ते से, ये अपना अप रहना चाहिए, ठीक है। अब आ जाते हैं अपन अपने trading टाइम फ्रेम्स पे। तो सबसे पहले अपन को देखना है कहां पे है अपना अगला रेजिस्टेंस पॉइंट। तो अगला रेजिस्टेंस पॉइंट जो है ना इस एरिया पे 18,130 पे, यहां पे market टच करके टोटल टर्न अराउंड मार दिया, यानी कि यहां पे market टच करके 18,130 को लास्ट टाइम जो फॉल दिया है, रेड कैंडल्स की बात कर रहा हूं, एट हंड्रेड एट फोर्टी Nifty में बहुत बड़ा नंबर होता है, bank Nifty की बात नहीं चल रही, Nifty की। तो ये वो पॉइंट है जहां से 800 रुपए का सेल मारा था, तो ऑब्वियस ही बात है यहाँ पे कुछ तो भले 800 का नहीं लेकिन मे बी 100 पॉइंट्स का 150 200 पॉइंट को फॉल आ सकता है। तो ये हमारे लिए पहला resistance level confirm, but not, not just small time frame, higher time frame resistance है। उसके बाद अगर कहीं रेजिस्टेंस अपन को मिलना है trading करने के लिए तो वो मिलना है 18,200 के राउंड फिगर नंबर पे। तो ये दो हमको मिलते, क्योंकि अपन एक अपन को 15 मिनट टाइम फ्रेम पे लेवल्स कभी नहीं मिलेंगे गाइस, याद रखना। दिखाऊं कैसे, ये देखो 15 मिनट खोलूं, कुछ नहीं है भाई लेफ्ट में, तो ऐसे टाइम फ्रेम पे आपको सहारा लेना पड़ता है बड़े टाइम फ्रेम का। तो दो इंट्राडे trading लेवल्स मिलते हैं अपन को 18,200, हाँ 18,200, ये 18,130, एंड उसके बाद का जो एकदम अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल है वो 18,261 है। तो ये बन गए हमारे तीन इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग लेवल कह लो या फिर आप रेजिस्टेंस कह लो, ये बन गए तीन लेवल्स हमारे लिए। उसके ऊपर बनाना आप गेस करो कौन सा पॉइंट पकड़ूंगा, ये पॉइंट पकड़ूं कि ये पॉइंट पकड़ूं। देखो दो, दोनों पकड़ सकता हूँ, ये ओपनिंग है ये क्लोजिंग है। क्लोजिंग is more important, यहाँ पे क्लोजिंग वाला कुछ मिल नहीं रहा था तो मैं यहाँ पे इस वाले को चूज करूंगा। यहाँ भी दिख रहा है आपको रेजिस्टेंस है, 18,440 तो 431 पकड़ लेते हैं। तो अपन ने बना लिया भाई, पूरे हफ्ते के लिए बना रहा हूं मैं एनालिसिस, तो बन गए आपके लिए रेजिस्टेंस पॉइंट्स या profit booking points, very nice. अब अपन को सपोर्ट पॉइंट्स बनाने हैं, सपोर्ट पॉइंट्स बनाने हैं, we can make those support points through 15 minute time frame also. Why? Because we have the data for the lower levels कि market कहां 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 रुका। सबसे पहला सपोर्ट पॉइंट बनेगा, सबसे पहला सपोर्ट, इंपॉर्टेंट सपोर्ट पॉइंट बनेगा 200 मूविंग एवरेज जो बहुत दूर है, ठीक है, जो बहुत दूर है। दूसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट पॉइंट बनेगा, मैं आपको बता दूं 50 मूविंग एवरेज। तो right now 50 moving average at 17,719, ठीक है। तो ये और 200 moving average is over here. अब इसको दोनों को बंद कर दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, स्पेशली जब market ओवर एक्सटेंड हो जाए तो 50 मूविंग एवरेज भी सपोर्ट देता है। ये सपोर्ट कभी भी कोई ट्रेंडिंग market खोल लो, 50 मूविंग एवरेज 15 मिनट टाइम फ्रेम का सपोर्ट देते देते लेके जाता है। ये टूटता है तो 200 मूविंग एवरेज की बारी आती है और ये मोस्टली संभाल ही लेता है। तो यहाँ पे अपन को सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल मिल चुके हैं। इसका कलर अपन पहले ब्लैक कर देते हैं, ठीक है, लेट्स मेक इट ब्लैक, ठीक है। तो these are the two support levels for the support. अब यहाँ पे देखेंगे तो market यहाँ पे ओपन हुआ, पुल बैक लिया, ऊपर गया और कंसोलिडेट करके तोड़ दिया। तो ठीक है, मैं इस ओपनिंग को, और market ने इस वाली जगह पे काफी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनाई। तो ठीक है गाइस, अब हमारे पास कैसा, अब अपन को इंट्राडे लेवल्स भी कोई चीज होती है। तो right now what we have, we have a resistance at 18,130 और सपोर्ट एट 17,920। तो बन गए हमारे लेवल्स। अब एक मिनट के लिए हमको ग्लोबल market भी स्टडी करना है कि सिंगापुर Nifty 78 पॉइंट्स अप खुल रहा है, क्योंकि डाउ जोन्स भी ठीक ठाक ऊपर गया था। 70 पॉइंट्स अप खुलेगा अप्रोक्सीमेटली, तो मतलब यहाँ कहीं सीधे यहीं पे खुलने वाला है। तो अगर आपको 18,130 पे रेजिस्टेंस दिखता है, डबल टॉप दिखता है, तो you can short, no problem, you can short, but you have to book your profits at one is to one point five और one is to two maximum. But आपको मतलब उम्मीद नहीं करना है कि अभी आपने शॉर्ट किया तो मैं होल्ड करूं 3 दिन, पुट्स को होल्ड करते जाओ, पुट्स को बुक करना चालू कर देना। पुट्स को होल्ड करना ठीक नहीं रहेगा जब तक कि इस टेरिटरी में है। जब market 7920 पे आएगा तो फिर आपको क्या प्लान करना चाहिए, डबल बॉटम्स प्लान करना चाहिए, आपको यहाँ पे inverted V shape recoveries plan करना चाहिए। और अगर market इसको स्लाइड करता है तो यहाँ पे एक रिटेस्ट के साथ सेल ट्रेड बनाया जा सकता है। This is how you should be planning. अगर market गैप अप खुलता है और नहीं कर पाता, रेजिस्टेंस मिलता है, बड़ी रेड कैंडल, शॉर्ट करो, बुक कर लो, शॉर्ट करो, यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लो वन वन पॉइंट फाइव पे। देखो सपोर्ट लेता है, ऊपर जाता है, आप बाय कर सकते हो। अगर मान लो अपने इस पॉइंट को सपोर्ट देता है, अगर इस पॉइंट को तोड़ता है 130 को, तो 196 एंड 261 ये आपके लिए टारगेट प्रॉफिट नंबर हो सकता है। तो these are the levels for you for Nifty. Now let's go ahead, important करते हैं, Bank Nifty को खोलते हैं। Bank Nifty very interesting because market ने ऑल टाइम हाई बनाना के लिए जो सबसे पहला ऑल टाइम हाई है, लेट अस एकदम परफेक्ट निकालना है तो यहाँ पे माउस रख देते हैं।
Okay, forty, forty four one five three पे हमारा पहला resistance point, all time high है, हंड्रेड परसेंट रेजिस्टेंस है वहां पे, ठीक है। अगला जो इंपॉर्टेंट लेवल है, ओपनिंग यहाँ हुई, गिर गया market, यहाँ भी दो बार ओपन होके गिर चुका है, गैप अप खुल के, क्या पता इस बार भी यहीं पे गैप अप खुल के गिर जाए और अपन इस वाले पार्ट को अज्यूम कर सकते हैं कि this is a fake breakout. It's not a fake breakout, it was all time high, but present बाद में पता चलता है कि ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक एरिया है, यहाँ पे Bank Nifty सस्टेन नहीं कर पाता, आया और तीन चार बार ट्राई किया तो मिल गया अपन को, ठीक है। तो सबसे पहले अगर वो 80 पॉइंट्स गैप अप खुल रहा है तो ये 160 200 पॉइंट्स गैप अप खुलेगा, यानी यहीं खुलेगा, सीधे ऊपर जाएगा, इससे टकराएगा और इसके इस पे टकराएगा और एक छोटे से लेवल और बना लेते हैं ना, हाईएस्ट कहां तक जा पाता है ये बन गया यार एक और 606 का लेवल। अगर ये पूरे ये इस जोन को बहुत संभल के ट्रेड करना है अपन को। अब मैं ना आप काम करता हूं, आपको और ऊपर लेके जाता हूँ। Market opens up here, वो गैप अप ओपन होता है, गैप डाउन क्लोज होता है, गैप डाउन ओपन होता है, ऊपर क्लोज होता है, गैप अप ओपन होता है। तो ये एरिया जो है ना काफी इंटरेस्टिंग है, ओपन भी हो रहा है, क्लोजिंग भी हो रहा है। तो ये एरिया के आसपास एक लगता है 43769 ये मिलता है अगला लेवल, अगला लेवल अपन को ये मिलता है। तो बना लिया हमने अपसाइड के पूरे छोटे टाइम फ्रेम के लिए लेवल्स। अब आ जाते हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे। तो ऊपर की पूरी तैयारी कर ली है यार हमने, ऊपर के पूरे लेवल्स अपने ड्रॉ, आप देख लो, फोटो खींच लो इन लेवल्स का, अपने चार्ट से बना लो। गारंटीडली market यहाँ पे अच्छा खासा रिस्पॉन्ड करने वाले मेजर लेवल्स है, ये माइनर नहीं है। ये मैंने आपके लिए डेली टाइम फ्रेम से निकाले क्योंकि market तो खुल ही रहा है, कम से कम गैप अप 100 150 पॉइंट्स यहाँ तक खुल ही रहा है, सीधे आएगा, इनको टकराएगा। जब ये इस ये जो रेंज है ना सौ एटी रुपीज की, इस एटी रुपीज की रेंज को कुछ मत करना, आप इस रेंज को ना अच्छा खासा यहाँ पे एक रेड कलर का वो मार्क कर लो, सप्लाई जोन, ठीक है। अगर market खुलेगा ना और यहाँ पे प्राइस एक्शन नेगेटिव मिलता है भाई प्लीज शॉर्ट करो, डोंट वरी। बट क्या बोला मैंने, जब आप यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, रेड कैंडल देख के, डबल टॉप देख के इस एरिया से आता हुआ, यहाँ कहीं शॉर्ट मत करना ना, कुछ मत करना, इसको आने देना। यहाँ पे अगर गैप अप खुल के यहीं खुलता है कुछ मत करना, आने देना, आएगा वो, चला जाता है मोमेंटम, एक ग्रीन कैंडल बना देगा। अगर ये यहाँ पे आपको इवनिंग स्टार मिले, डबल टॉप मिले, तो भाई बिल्कुल रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके आप शॉर्ट करो, but book your profits. Like the what is should be your first profit booking level, this gap fill. आप इस गैप फिल ट्रेड को, इसको बनाओ अपना पहला टारगेट, ठीक है। अगला टारगेट किसको बनाओ, अगला टारगेट आप इसको बनाओ। मान लो market खुल का है, तोड़ता है इसको, वापस यहाँ आता है, सपोर्ट ढूंढो, लॉन्ग कोशिश करो, तोड़ता है, तोड़ता है ना, तो इसको तोड़ने दो और यहाँ कहीं market को देखने दो ऐसे करके, ठीक है। ओके, तो इसमें तो लेवल्स अच्छे मिल गए, there is no need for you to find out, uh, 50 moving average, but 200 moving average आप निकालो इसका। 200 मूविंग एवरेज निकालोगे तो वो यहाँ आएगा और इसको आप मार्क कर लो, ठीक है। तो ये रहे आपके लिए डाउन साइड के levels 42543, 42831, 43226, okay, and then resistance level starts at 43526, 43606। ये जोन है, इसके इस बीच में कोई trading नहीं होगी। आपको देखना है जोन को तोड़ रहा है कि नहीं तोड़ रहा है। प्रॉपर सपोर्ट, क्या बोलना चाहिए, sell, uh, supply zone. After 43606, 43769 and 43941 and 44153 and then it's all time high. And obvious सी बात है, यहाँ पे अपन को अपना पूरा व्यू जो होना चाहिए ट्रेडर का, इन्वेस्टर का नहीं। Investor can hold their trades, investor should hold their trades, they should not maybe not add more quantity as of now, maybe they can book, जिसको पुराने को बुक करना है प्रॉफिट, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म पे तो कुछ मत करो। लेकिन ट्रेडर यहाँ कहीं ना, ये जो एरिया है ना, कैसा एरिया है, ये एरिया है गजब सप्लाई जोन। कैसे पता आप, अगर आप इसको वन डे टाइम फ्रेम पे लेके जाता हूं, अगर आप देखोगे तो market इसके ऊपर क्यों नहीं जा पाया आज तक, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा बाइंग है कि सेलिंग है, और people are booking their people book their profits over here 14 दिसंबर 2022 को, तो इसलिए जा नहीं पाता ना उसके। तो ये तो खतरनाक एरिया। तो आप जब इस एरिया में पहुंच जाओ तो make sure you are as a trader point of view you need to find sell on rise from this point. तो अभी तो अपन ट्रेंड के बीच में है, ऑल टाइम टच नहीं किया, we can still stay bullish and work on these levels. Okay okay, कैसा लगा आज का वीडियो? मतलब थोड़ा सा अलग तरीके से अपन को एनालाइज करना पड़ा क्योंकि डेली टाइम फ्रेम से लेवल्स निकाले, समझ में आया कि नहीं आया सब कुछ? Let me know in the comment section, और पसंद आया एफर्ट तो लाइक कर देना। अब क्या एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, की प्लेयर है रिलायंस, जो एक इंपॉर्टेंट सप्लाई जोन पे आ चुका है। market एक हाई बनाया, फिर लोअर हाई बना के गिरने लग गया, अब वापस से उसी एरिया के आसपास गिर गया। अब क्या है, ये एकदम इंपॉर्टेंट सप्लाई जोन और एकदम इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज को आ गया। अगर Nifty को पुश डाउन करना है, bank Nifty को नहीं, Nifty को भी ऑल टाइम हाई टच करने में टाइम है बहुत, लेकिन अगर उसको कोई साथ देगा तो बहुत सारे स्टॉक में रिलायंस उसमें से एक है। अगर रिलायंस टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को तोड़ता है ना तो आपको Nifty भी ऊपर जाता देखेगा। तो अब आपके सामने क्या फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके आऊंगा और आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे ना इस जोन के पास में मूविंग एवरेज है। तो you need to mark this down two four four five, इस तरीके से आपका यहाँ पे जोन बनाना है और देखना है कि रिलायंस इस एरिया पे क्या करता है। अगर रिलायंस यहाँ पे सेलिंग दे रहा है आप शॉर्ट कर सकते हो, जल्दी निकल जाना, लेकिन अगर ब्रेकआउट देता है तो अपन लॉन्ग भी जा सकते हो। तो Reliance a trade you should keep an eye on. Jindal steel की बात करते हैं, जिंदल स्टील ने फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे दो सुपर बुलिश कैंडल बना के, तीन सुपर बुलिश कैंडल बना के अच्छा खासा market नीचे गिरा और ट्रेंड लाइन को तोड़ा, रीटेस्ट किया, वापस से एक सप्लाई जोन पे रेजिस्टेंस पे फंस गया, जोन पे आ गया है। तो अच्छा प्राइस एक्शन है स्टॉक में। 583 के ऊपर ही अपन को 599 तक का टारगेट दे सकता है, 578 के नीचे ये अपन को मिनिमम 575 का टारगेट दे सकता है पहला, और दूसरा अपन को दे सकता है 573 का। तो ये दो टारगेट्स अपन को मिलते हैं जिंदल स्टील एंड पावर में ना। जेएसडब्ल्यू स्टील नहीं है ये, जिंदल स्टील एंड पावर है, दो अलग अलग स्टॉक है। Adani enterprise daily time frame पे कहाँ है? अदानी हिंडनबर्ग ग्रुप के साथ इतना बड़ा केस होने के बाद market धीरे धीरे कब से वो कर ही रहा है कोशिश। रिसेंटली कुछ अच्छा मोमेंटम आया है, और मोमेंटम आने से कुछ नहीं होता। मोमेंटम क्या आया है कि जो जो एक सप्लाई जोन है इसका, जो एक रेजिस्टेंस वाला एरिया है क्लोजिंग बेसिस पे, ये था वो एरिया।
कि market क्लोजिंग ये इसके ऊपर दिया नहीं, इसके ऊपर, इस लेवल के ऊपर इस बार दे दिया है ना, दे दिया, इस बार दे दिया, ये देखो इस बार दे दिया है। लेकिन अगर ओपनिंग तक की बॉडी बनाओ तो ओपनिंग तक की ऐसे, तो जोन में से ब्रेकआउट दे दिया गया है। और अगर ये ब्रेकआउट ऐसे आता ना, ऐसा वाला आता तो अपन को लगता यार पता नहीं सस्टेन कर पाएगा नहीं कर पाएगा, लेकिन ये कैसा बढ़िया वाला ब्रेकआउट आया, ऐसे करके पुल बैक लेके ब्रेकआउट किया, तो that is a good breakout. So if it is breaking out, आपको मालूम है अदानी इंटरप्राइज कैसे तीन तीन परसेंट, चार चार परसेंट, पांच परसेंट बढ़ जाता है, तो इंटरडे ट्रेडर के भी बहुत काम आ सकता है और इसको ना अच्छा टारगेट मिल सकता है। तो आप क्या है, अगर आपको डबल बॉटम सपोर्ट या ब्रेकआउट मिलता है ना अदानी में, you can take the trade 2047 तक ओपन है बुलिश जोन। 2047 से कैसा फिर यहाँ पे मार खाना चालू करता है स्टॉक, देखो अच्छा खासा मार खाता है यहाँ पे, जा नहीं पाता। तो आप you can stay bullish up till sell करना, उसके बाद देखना। तो आप कैसा 1936 से 2049, जो कि एक इंट्राडे trading के लिए से, के लिए ज्यादा ही हो गया। आप इसमें 3-4 ट्रेड बना सकते हो इस जोन में। कैसा करना है आपको, एंट्री लेनी है, स्टॉप लॉस अपने हिसाब से लगाना, छोटा ज्यादा बड़ा नहीं। और अगर ब्रेकआउट आता है बड़ा एक आध कैंडल पे, अभी one is to one point five two हुआ, book the profits, again take a trade. तो ये अच्छा खासा जोन है अदानी इंटरप्राइज के लिए। बाटा है आपके लिए दोनों तरफ का ट्रेड, यानी बाटा तो आपको 1 आवर टाइम फ्रेम में भी अच्छा दिखेगा आपको कंसोलिडेशन, कि कैसा बाटा ने बुल रन दिया, बुल रन दिया यहाँ पे देखो, आ, बाटा ने यहाँ पे 1 आवर टाइम फ्रेम पे एक कप पैटर्न का ब्रेकआउट किया, ओके गया, कप पैटर्न का ब्रेकआउट किया। अब ब्रेकआउट करने के बाद अच्छे से कंसोलिडेट, अच्छी बात है। यहाँ पे एक बुलिश पैटर्न है और यहाँ पे तो यहाँ पे बुलिश हो सकता है बाटा, आप देख सकते हो। और यहाँ पे ना इतने कंसोलिडेशन करने के बाद अगर बेयरिश होता है तो भी ट्रेड लेने में कोई दिक्कत नहीं है। क्या करना पड़ेगा, 15 मिनट पे आएंगे, कंफर्म लेवल बनाएंगे, सेल के नीचे सेल का लेवल और बाय का लेवल। तो मुझे लगता है इसके नीचे क्लोजिंग दिया नहीं तो ये रहा सेल का लेवल, ये रहा अपना पहला टारगेट इंट्राडे के लिए और स्विंग के लिए और होल्ड कर सकते हो। अगला प्राइस एक्शन लेवल जो कि यहाँ पे है 1431 पे, और 1450 और 1462 के नीचे सेल, और बाइंग करने के लिए आपको 1484 का वेट करना है और ऊपर की तरफ अपने से आप, अपने पिवट्स वगैरह यूज करके ट्रेड कर सकते हैं। तो गाइस ये रहा इस हफ्ते का market analysis वीडियो, जहाँ पे Bank Nifty बहुत अच्छा वीक रहा और मैंने भी कुछ दो वीडियोस डाले आप लोगों को सिखाने के लिए। आई होप आपने देखे होंगे। मेरा trading फ्लोर बन रहा है, मतलब बन गया, 60-70% लाइट्स वाइट्स लग गई हैं। अभी सेटअप करना है, सारे के trading सेटअप्स लगाने कंप्यूटर्स को वहां पे, उनको सब कुछ सेट करने में अभी भी लग जाएगा 3-4 दिन, but still I try to make more videos for you. I hope आपने देखा होगा लाइव trading वीडियोस, जिसमें एक दिन अपन को कुछ भी प्रॉफिट नहीं, एक दिन अपन को नॉर्मल प्रॉफिट, एक दिन अपन को ठीक ठाक प्रॉफिट हुआ पहले ट्रेड में, दूसरे में स्टॉप लॉस हो गया। आई होप आपने देखा होगा, सीखने मिला होगा। पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना और मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। और जरूर forex एनालिसिस का वीडियो भी देख लेना, वो देखने से भी आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा forex कंटेंट आने वाला है। It's doing, because this is going very well, forex trading is also going very well with this. ठीक है, चलो मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। Bye, thank you so much.